Yeah.
Hello guys, welcome back to Akshay vlogs. तो मैं आज जस्ट अभी अभी लाइव स्ट्रीम कर रहा था, तो आप लोग देख सकते हो ये लाइव स्ट्रीम चालू है। एंड अभी अभी मुझे एक कॉल आया कि सर आपका पार्सल आ चुका है, तो मैं जाके अभी वो पार्सल रिसीव करके आया। तो वो पार्सल क्या है तो उसके Unboxing अभी करने वाला हूँ मैं, एंड लाइव स्ट्रीमिंग में भी Unboxing होगी। तो I hope बहुत लोग देखेंगे, अभी जितने भी लोग होंगे तो वो। तो चलिए अभी आपको Unboxing दिखाता हूँ मैं किस चीज़ की होने वाली है, जो कि वो हमारा पैकेज है, उस पैकिंग में हमारी Unboxing है। तो चलिए आपको अभी दिखाता हूँ मैं कि क्या है Unboxing के लिए। सबसे पहले मैं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो लाइव स्ट्रीमिंग चालू है, तो ये मेरा लाइव स्ट्रीमिंग का सेटअप है। तो यहाँ पे कैमरा एंगल जैसे कि जो स्ट्रीम पे देख रहे हैं उनको भी दिख सके इस तरह से। एंड ये अपनी Setup Room, तो Setup Room का भी वीडियो जल्दी आने वाला है, तो जस्ट वेट, मैं ट्राई करूँगा कि जल्दी सेटअप वीडियो भी डाल सकूँ चैनल पे। तो ये है हमारा प्रोडक्ट जो कि आ चुका है अमेजोन से। तो अभी इसकी फटाफट से Unboxing करेंगे एंड देखेंगे कि इसमें क्या है। तो चलिए अभी फटाफट Unboxing करते हैं इसकी। सो गाइज ये देख सकते हो कितना बड़ा प्रोडक्ट है, तो गेस कर सकते हो आप क्या कि क्या होगा इसमें। तो वैसे तो आप लोगों ने थंबनेल देख के या अपना टाइटल देख के पता ही कर लिया होगा कि क्या है इसमें। तो चलिए अभी इसको फटाफट Unboxing करते हैं। तो ये है फाइनली हमारे स्टूडियो के लिए एक स्टैंड। तो बेसिकली green Screen का स्टैंड है ये, तो इसमें हम Green Screen लगा सकते हैं। ओ भैया, तो इसे फटाफट अनबॉक्स कर दे अभी, बहुत ज़्यादा हेवी हेवी है, उसको उठा के लाया मैं दो हाथ से। तो आज ये सुबह डिलीवर होने वाला था दोपहर में, तो मैंने पूरा दिन वेट किया, लेकिन अभी जब जैसे ही मैंने लाइव स्ट्रीम स्टार्ट की उसके 10-15 मिनट बाद उनका कॉल आया कि सर हम आ रहे हैं एंड आपका प्रोडक्ट आ चुका है, तो जल्दी से पिकअप कर लीजिए। How much भाई? तो ये स्टैंड है भाई ट्राइपॉड का, Green Screen का 1999, जो कि अभी अभी डिलीवर हुआ है। एंड आप लोग देख सकते हो कितना बड़ा स्टैंड है भैया। पैकिंग तो अच्छी की है इन्होंने। ओ भाई ये तो एक रेनकोट है, रेनकोट बन सकता है इसका। पैकिंग अच्छी है गाइस, देख सकते हो आप, पैकिंग बढ़िया करके दी उन्होंने।
तो सबसे पहले मैं एक स्टोरी बना देता हूँ। यस ब्रो, अमेज़न से। तो ये पैकिंग एंड इसमें से ये बॉक्स, ओ भैया इसके हाइट देख सकते हो गाइस, अरे बाप रे कितना बड़ा है देखो गाइस। तो ये है फोटोग्राफी स्टैंड बेसिकली। तो जो Green Screen का स्टैंड वगैरह होता है, तो इसमें दो ट्राइपॉड स्टैंड है एंड एक जो लैंडस्केप स्टैंड है जो Green Screen वगैरह होल्ड करने के लिए आता है, तो वो वाला स्टैंड है। तो वो सारा पूरा इसमें है स्टैंड वगैरह। तो इसकी अभी हम Unboxing करेंगे। How much bro? 1999, 1999। तो ये है मेरी कैंची, तो जो कि जब अभी अभी जस्ट ऑर्डर हुआ है, डिलीवर हुआ है। Nature family, what are you unboxing? It's a tripod stand for green screen. Welcome welcome guys. तो उसके बाद, अरे बाप रे बहुत ज़्यादा हेवी है, ये बैग मिलता है गाइस। गिटार ही लग रहा है, गिटार। सो गाइस आप लोग देख सकते हो सोनिक LSB01, तो ये मॉडल है इसका, जो कि Background Stand है Green Screen का वगैरह। आप लोग देख सकते हो गाइस, आप लोग भी देख लो स्क्रीन पे। तो यहाँ पे व्लॉग आ रहा है, तो ये आप लोग देख सकते हो कितनी अच्छी पैकिंग वगैरह है। एंड इसके साथ में आपको ये बैग भी मिलती है, जो कि आप लोग देख सकते हो। तो चलिए अभी इसे ओपन करके देखते हैं कि क्या है इसमें। सो गाइस भाई, तो ये एक स्टैंड है, ट्राइपॉड स्टैंड। ओ भाई नाइस। सो गाइस आप लोग देख सकते हो ये ट्राइपॉड स्टैंड है पूरा। एंड यहाँ पे आपको सोनिक की ब्रांडिंग मिलती है, यहाँ पे उसका नाम वगैरह। एंड यहाँ से आप ऊपर नीचे कर सकते हो, ट्राइपॉड की हाइट आपके हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। एंड इसको तो इसे अभी साइड में रखते हैं, बाद में देखेंगे इसे।
अब दूसरा वैसा ही सेम स्टैंड है ये, जो कि दूसरे साइड में आएगा होल्डिंग के लिए, तो इसे भी बाहर निकाल लेते हैं हम। एंड ये आप देख सकते हो सेम है उसकी तरह। यहाँ पे जैसे कि वहाँ पे ब्रांडिंग थी सोनिक की, यहाँ पे ब्रांडिंग है सोनिक की। उसके बाद ये दो एडजस्टेबल रॉड्स आते हैं ताकि इसे हम पैरेलल लगा सकते हैं एडजस्ट करने के लिए। एंड इसके ऊपर आप जो भी Green Screen वगैरह, बैकग्राउंड स्क्रीन वगैरह है वो आप लोग लगा के अपने स्टैंड पे लगा सकते हो अच्छी तरह से, मतलब। एंड ये एडजस्टेबल है, इसको आप 6 फीट से 9 फीट तक एडजस्ट कर सकते हो पूरा। तो इस तरह से ये स्टैंड है। तो ये चीज़ें आ चुकी है 3, तो इसे मैं अभी साइड में रखता हूँ एंड इसे ट्राई करता हूँ मैं निकालने का। और कुछ है क्या? और कुछ नहीं है, ये बैग है सिर्फ। उसके बाद ये नीचे से कैसे निकलता है मुझे कोई आइडिया नहीं है इसकी। अच्छा गाइस, तो ये देखो यहाँ से ये इसको ऐसा मिलेगा आपको। तो यहाँ से ये स्टैंड का लेग जो है वो I think ऐसे निकलेगा ना, अरे निकलेगा ना अरे भाई, हाँ। तो इस तरह से साइड में निकलेगा। वैसे ही ये लेग भी निकालेंगे अपन। निकल जा भाई, ऐसे ही निकलते हैं ना। गाइज मैं पहली बार Unboxing कर रहा हूँ, इसलिए मुझे कोई भी आइडिया नहीं है कि इसे कैसे निकालते हैं, I don't know भाई कैसे कैसे कब कहा। गाइज इसको थोड़ा टाइम लगेगा, वेट। सो गाइज यहाँ से आप लोग देख सकते हो, इस तरह से आप लोग उसे खड़ा कर सकते हो मस्त। हाँ तो गाइज यहाँ पे एक क्लिप है, आपको उसे सबसे पहले निकालना पड़ेगा ये वाला क्लिप। उसके बाद ये थोड़ा एक्सटेंड होगा, नहीं तो ज़्यादा नहीं होगा। तो आपको इसे निकाल के फिर इसे एक्सटेंड करना है तो ही एक्सटेंड होगा ये।
आप लोग देख सकते हो गाइस, ये दो स्टैंड, तो ये यहाँ पे लगाना है एंड एक यहाँ पे लगाना है सिंपली। उसके बाद यहाँ से मैं एक्सटेंड कर लेता हूँ उसकी हाइट। एक मिनट जूम कर लेता हूँ आपको गाइस। तो ये वीडियो व्लॉग पे भी आने वाला है, तो व्लॉग पे भी देख सकते हो आप लोग। एंड जो जो लोग अभी लाइव है उनके भी नाम लेने वाला हूँ मैं, तो आप व्लॉग में देख सकते हो। सो गाइस ये दो स्टैंड है, आप लोग देख सकते हो। इसे मैं और एक्सटेंड कर लेता हूँ थोड़ा। तो इस तरह से आपको दोनों को पैरेलल कर लेना है हाइट। उसके बाद आपको ये तीन रॉड्स मिलेंगे, पैरेलल रॉड्स। तो ये एक्सटेंड करने के लिए रॉड्स है, तो ये इस तरह से पैकिंग में आएंगे। तो ये जो रॉड्स है ये सिंपली जिप टाई से पैक किए हैं, टाइट किए हैं। मैं इसे कट कर लेता हूँ। सो गाइस फाइनली बहुत मेहनत करने के बाद ये इसकी पैकिंग निकल चुकी है। तो ये आपको तीन रॉड मिलते हैं ऐसे इस तरह से। एंड इसे किस तरह से फिट करना है मुझे अभी कोई आइडिया नहीं है, तो मैं जाके देखता हूँ, आप लोगों को भी अभी दिखाता हूँ कि किस तरह से आपको वहाँ पे एडजस्ट करना है। सो गाइज यहाँ पे मैंने फिटिंग कर ली है इस तरह से। एंड यहाँ से ऊपर से फिर आपको ये नट लगा देना है अच्छी तरह से। तो इस तरह से ये फिटिंग हो जाएगी। उसके बाद जो दूसरा रॉड है उसको यहाँ पे आपको फिट कर लेना है यहाँ से पैरेलल। एंड ये इस तरह से स्टैंड खड़ा होता है। तो आपको सबसे पहले एक क्लैंप निकाल लेना है, उसके बाद ये वाला जो पार्ट है उसको नीचे कर लेना है। उसके बाद फिर ये इस तरह से एक्सटेंड हो जाएगा। तो ये आप लोग देख सकते हो। स्टार्टिंग में ये थोड़ा आपको पूरा ये जॉइंट रहेगा, तो आपको ये निकालना होगा। एंड अगर आपने अगर ये निकाला नहीं तो स्टैंड इस तरह से नहीं खुलेगा, तो इसको इसलिए आपको ये क्लैम्प निकालनी है। उसके बाद आपको ये पैरेलल ये मिलेगा। तो यहाँ पे एक दो रॉड को इस तरह से आपको यहाँ पे होल मिलेंगे एंड एक रॉड को नहीं मिलेगा। तो जो जिसको होल नहीं है वो रॉड आपको आपका मिडल में आएगा। तो अभी ये दूसरा रॉड मैं ले रहा हूँ एंड इसको मैं यहाँ पे इस वाले फिटिंग में अभी डाल लेता हूँ। सो गाइस इस तरह से ये सेट हो चुका है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये पैरेलल रॉड, तो मिनिमम इसकी 6 फीट की ये लेंथ है, तो 6 फीट तो होता ही है। यहाँ पे जॉइंट है एंड ये दूसरा ट्राइपॉड स्टैंड। तो इस तरह से ये स्टैंड है। एंड यहाँ पे अभी Green Screen वगैरह लगा सकते हो आप लोग, तो देख सकते हो।
तो ये स्टैंड रहेगा बैकग्राउंड में। तो अभी इसे मुझे लगाने की जगह ढूंढना पड़ेगा क्योंकि वहाँ पे मेरा बेड है एंड वहाँ पे बहुत जगह कम है। तो I think इसके लेग्स ऊपर करके एक लगा के देखना पड़ेगा। तो अभी मैंने जस्ट Unboxing के लिए ये लगाया है, उसके बाद में अपन सेटअप करेंगे। एंड ये है मेरी Green Screen जो कि मैंने यहाँ पे जुगाड़ से लगा रखी थी। तो अभी इसको निकालते हैं एंड यहाँ पे डाल के देखते हैं कि किस तरह से हमारा सेटअप होता है। सो गाइज ये है मेरी Green Screen जो कि मैंने पहले से ही थी मेरे पास, जो कि मैंने अप्रोक्सीमेटली 499 या 599 में ली थी अमेज़न से ही, फ्लिपकार्ट से। तो बहुत दिन हो गए इससे। तो इसे आपको सिंपली यहाँ पे डाल देना है इसके ऊपर। तो गाइज इससे होता क्या है ना, जो Green Screen को अगर आपके एक मिनट में ट्राइपॉड ठीक कर लेता हूँ सबसे पहले तो, क्योंकि ट्राइपॉड की बहुत दुर्दशा हो चुकी है। तो Green Screen के लिए बेसिकली आपको एक भी कोई ये नहीं चाहिए, पूरी प्लेन स्क्रीन चाहिए, तभी आप Green Screen का इफेक्ट अच्छी तरह से दे सकते हो। तो अभी आप लोग देख सकते हैं पूरी प्रॉपर तरीके से Green Screen यहाँ पे फिट हो चुकी है। तो इससे बैकग्राउंड में आपको पूरा Green Screen का इफेक्ट जो है वो पूरा परफेक्टली देखने को मिलता है। तो यहाँ पे मैं सिंपली लगा देता हूँ इस तरह से क्लिप एंड देख सकते हो गाइस, ये देखो। सो गाइस ये हो चुका है हमारा बैकग्राउंड सेटअप तैयार। तो यहाँ पे अभी हम कुछ भी कर सकते हैं, मस्त शूट्स वगैरह एंड वीडियोस बना सकते हैं, मस्त अच्छे अच्छे एंड क्रिएटिव वीडियोस बना सकते हैं। एंड यहाँ पे हमारी स्ट्रीम भी चालू है गाइस। तो हमारे साथ है सुभान भाई है, एक्स माफिया गेमिंग है जो जिन्होंने बहुत मैसेज किया है, लवीना है, लवीना। तो हेलो गाइस, welcome welcome, बहुत बहुत स्वागत है आपका जो लाइव स्ट्रीम पे है। तो अभी मैं आप लोगों को व्लॉग में लेने वाला हूँ। सो कोई है क्या? अगर कोई है तो, क्योंकि बहुत देर से Unboxing चालू है इसलिए कुछ लोग आके गए हैं अभी अभी चैनल पे। तो अभी फ़िलहाल तो एक दो लोग हैं सिर्फ। गाइस कोई होगा तो प्लीज़ मैसेज कर दीजिए। हेलो विवान है, तो विवान की अभी एग्ज़ाम थी लेकिन विवान आ चुका है। तो चलिए गाइज, I hope ये स्टैंड था। तो I hope आपको ये Unboxing वीडियो अच्छा लगा होगा। तो मैंने ट्राई किया है कि इसे जितना हो सके रॉ शूट करूँ। तो ये यहाँ पे कचरा तो अभी उठा के मुझे साफ़ करना पड़ेगा। एंड तो चलिए फिर जितना हो सके उतना रॉ रखने का मैं ट्राई किया है व्लॉग को। तो I hope आपको ये व्लॉग अच्छा लगा होगा। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी नीचे कमेंट करके बताइए। तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं इसी किसी नए वीडियो में, तब तक tata bye bye, see you, bye bye.